टीवी अक्टर्स दिव्या भटनागर के नीधन के खबर से टीवी इंडस्ट्री को बड़ा जटका लगा है कई सेलिब्रिटीज उनके नीधन के बाद सोशल मीडिया के जरीए शोक जाहिर करती हुए दिखाई दिये वोई दिव्या के सबसे करीबी दोस्ट देवुलेना भटचार जी को उनकी मौत ने इस कदर तोड़ दिया कि वो फूट फूट कर रोती दिखाई दी जी हां देवो ने बकाईदे एक वीडियो शेयर किया है और इस वीडियो में दिव्या के पती गगन गबरू के खिलाफ चौकाने वाले पांच खुडा से किये हैं अपने पहले खुडासे में दिव्या को रिलेशन्शिप में बहुत बड़ा धोका मिला था जी हां देवो ने क्या कहा है सुनिये जरा आई नो कि आज दिव्या के साथ जो भी हुआ दिव्या हमारे बीच में नहीं है इस वीडियो कोवीड बर जो mental stress जो physical abuse उसके साथ हुआ है कोई भी इंसान अगर उस face से गुज़र था तो चोटी सी चोटी सी एक बिमारी से भी लड़ने की उस इंसान के पास ताकत नहीं होती है तो फिर भी कोवीड था वह दूसरे खुलासे में देवलीना ने गगन द्वारा लगाए गए दिव्या के घरवालों पर लगाए आरूपों को जूटा बताया है जिहां उनने दिव्या को अपने प्यार में इस कदर फसा लिया था कि वह अपने दोस्तों और परिवार वालों के अगेंस्ट हो गई और वो नहीं चाहते थे तेरी शादी होए और तेरे नाम पे वो पब्लिसिटी ले रहे तेरी ओकाद किया है क्या ओकाद है तेरी तू कौन है तू यहां पे जो चार पांच जो गिने जुने आर्टिस्ट को भी जानता है ना वो दिव्या के बदौलत भीग मांगे तू हिम साल मेरी दिव्या से बात नहीं हुई थी यूगि मुझे पता था कि तू ऐसा ही निकलेगा पर दिव्या तेरे प्यार में इतनी अंधी हो गई थी तूने तेरे बातों में इतना फसा लिया था कि उसको आगे पीछे कुछ दिख नहीं रहा था इसले उना अपनी माबाप की ना भाई की सुनी ना मेरी सुनी ना बाकी दोस्तों कुल सो तो जिसके वजे से आज हो हमारे बीच में नहीं है वही रोते कोई देवु लीना का गुस्सा यहीं नहीं था बल्कि अपने तीसरे खुलासें में उन्होंने ये भी बताया कि गगण पर एक मॉलेस्टेशन का के सुनिए जरा देवों ने इस पर क्या कुछ कहा है तो तेरे अगेंस जो हम लोग खड़े थे वो इसके लिए गगन गब्रू क्योंकि तू मॉलेस्टेशन एक केस में शिमला में तेरे उपर केस चल रहा था और जिसकी सजा छे महिने जेल में रहके तो लास्ट येर भुगत के आया है वो भी बेल दे और अभी कभी भी तू अंदर फिर से जा सकता है और अभी तो जाएगा ही क्योंकि तूने जो मारपीट की है दिव्या के साथ इतने सालों तक तूने जो टॉर्चर किया है में टेल टॉर्चर जिसके विल से वो इतनी स्ट्रेस में आगी इतनी बिमा पढ़ गई उसको डाइबटेस हो गया हर एक चीज तेरे वजी से हुआ है जो तुने उसको टॉचर किया है वहीं देवों ने जौथा खुलास करते हुए बताया कि दिव्या ने गगन के खिलाफ ओशिवारा पुलिस टेशन में दिव्या ने एंसी करवाया था और क्योंकि व इमाम खुलासों के बाद देवों ने पांचवा खुलासा करते हुए गगन को जेल भेशने की धमकी तक दी और ये भी बताया कि दिव्या के साथ हुए एक घटना का प्रूफ देवों लीना जल्दी एक्सपोस भी करेंगी सुनिए जरा देवों लीना ने क्या कहा है और ए आप सब के सामने एक-एक करके मैं एक्सपोस करूंगी बट उससे पहले तू सुन ले गगन गबरू तेरी जिन्देगी अब जेल में ही सड़ेगी ये तू आज समझ ले तुन्हें जो घिया है ना दिव्या के साथ उसका हिसाब तो भगवान ही तेरा आप करेगा साथ है की दिव्या की मौत का जिम्मेदार देवलीना और उनके परिवार वाले सिर्फ और सिर्फ गगन को ही मानती हैं हाना कि अब देखना ही है कि इस मामले में आगे क्या कुछ होता नजराने वाला है